क्या आप लोग जानते हो दोस्तों एस्वरिया से लेकर विक्रम तक पॉनियन सेलवन 2 के स्टार काष्ट ने कितनी लिये फीस साल 2022 में मणी रत्नम की फिल्म पॉनियन सेलवन का पार्ट 1 रिलीज हुआ था और गाईज अभी हाली में 28 अप्रेल को पॉनियन सेलवन का पार्ट 2 भी रिलीज हो चुका है सबसे पहले बात करते हैं गाईज एस्वरिया राइब बच्चन की तो एस्वरिया राइब बच्चन आप लोगों को PS2 में रानी नंदिनी के रोल में नजर आने वाली है और गाईज उन्होंने अपने इस रोल को करने के लिए 10 करोड रुपे चार्ज किये हैं बात करें चियान विक्रम की तो पॉलियन सेलवन 2 में विक्रम कलिकारन का रोल चियान विक्रम ही निभा रहे हैं और उन्होंने दोस्तों अपने इस रोल को करने के लिए 12 करोड रुपे चार्ज किये हैं बात करें दोस्तों त्रिशा कृष्णन की तो त्रिशा कृष्णन राजकमारी कुंडवई का रोल प्ले करने वाली है और उन्होंने दोस्तों अपने इस रोल के लिए 3 करोड रुपे चार्ज किये हैं बात करें दोस्तो ऐस्वरिया लक्षमी की तो ऐस्वरिया लक्षमी आप लोगों को पुंगु जहाली के रोल फ्ले करतीवी नजर आएंगी और गईज उन्होंने अपने इस रोल के लिए एक पॉइंट पाँच करोड रुपे चार्ज किये हैं बात करें दोस्तो कार्थी की तो कार्थी आप लोगों को पियेश टू मुवी के अंदर राज कुमार वल्लव रायान वंदिया देवन के रोल में नजर आने वाले हैं और उन्होंने अपने इस रोल के लिए पाँच करोड रुपे चार्ज किये हैं दोस्तो बात करें जे राम रवी की तो भाई जे राम रवी आप लोगों को अरुन मोही के रोल में नजर आने वाले हैं और उन्होंने अपने इस रोल के लिए तीन करोड रुपे चार्ज किये हैं